बिहार की नीतीश सरकार महिलाओं और बच्चों के लिए खास तौर से मेहरबान है। इनके लिए बजट में विशेष व्यवस्था की गई है। दोनों मदों में करीब तिरासी हजार करोड़ का प्रावधान दिया गया है, जो पिछले बजट से तेईस सौ करोड़ ज़्यादा है। महिलाओं पर राज्य के कुल बजट का चौदह दशमलव पचास फीसदी व्यय होगा। बिहार सरकार इस वर्ष महिलाओं और बच्चों के कल्याण और विकास पर अधिक धनराशि खर्च करेगी। वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कुल बजट दो दशमलव छः एक लाख यानी कि ढाई लाख करोड़ से सैंतीस हज़ार नौ सौ उनचास करोड़ महिलाओं से जुड़ी योजनाओं पर, जबकि बच्चों पर छियालीस हज़ार सड़सठ करोड़ खर्च होगा। महिलाओं पर खर्च की जाने वाली राशि पिछले साल की तुलना में बारह सौ करोड़ और बच्चों पर गत वर्ष में ग्यारह सौ करोड़ अधिक है। ये जानकारी वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने दी है। वित्त मंत्री ने विधानसभा जबकि विधान परिषद में जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने बजट पेश किया। बता दें कि मंत्री ने नीतीश कुमार से कहा कि जेंडर बजट महिलाओं को विकास की मुख्य धारा में लाने का एक सशक्त माध्यम है। इसमें सरकार संसाधनों का आवंटन इस प्रकार करती है कि जिससे महिलाओं को भी विकास का लाभ पुरुषों के समान मिल सके। दरअसल जेंडर बजट कोई अलग बजटीय प्रावधान नहीं, मुख्य बजट में ही महिलाओं से संबंधित कार्यक्रमों योजनाओं के लिए जो राशि आवंटित की जाती है वही है। Bureau report, news P R live, Patna.